बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको मटर कीमा बनाना सिखाती हूँ। सबसे पहले मैंने एक कुकिंग पैन में आधा किलो कीमा लिया है। आप कीमा कोई भी यूज़ करें, मटन का रादर बीफ का। अब मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली, उसको चॉप किया और चार से पाँच जवे लहसुन के ये इसमें ऐड कर दें। सॉल्ट ऐड करें। सॉल्ट आप टू टेस्ट यूज़ करें। सॉल्ट की कैलकुलेशन मैं आपको नहीं बता रही। अब इसमें आधा ग्लास पानी ऐड कर दें। फ्लेम हाई रखें। जैसे ही बॉईल आना शुरू हो जाए इसे मिक्स करें। अब फ्लेम बिल्कुल लो करके आप आधे घंटे के लिए इसे हल्की आंच पे पकाएं। अब बाकी के इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन कीजिए। गरम मसाला वन टीस्पून पिसा हुआ, वन टीस्पून पिसी हुई सुर्ख मिर्च, वन टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च, वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून खुश्क धनिया। ज़ीरा और खुश्क धनिया मैंने भून कर रख ली है। आप भी पहले इसे तवे पे भून लें, उसके बाद आपने इसको क्रश कर लेना है इन दोनों को। दही आधा कप, दही में मैंने टू टेबलस्पून दूध भी ऐड किया और इसे मैंने मिक्स करके रख लिया। अदरक पीसी हुई वन टेबलस्पून, तीन से चार अदद किसी भी शेप में आप सब्ज़ मिर्चें काट के रख लें। छः अदद मैंने टमाटर लिए और उसको मैंने हाफ करके यहाँ पर रख लिए। अगर आपके पास बड़े टमाटर हैं तो आप सिर्फ चार टमाटर यूज़ करेंगे। मेरे पास मीडियम साइज़ टमाटर थे इसलिए मैंने छः यूज़ किए हैं। आधा घंटा हो चुका है, कवर हटा दें।
व्यूअर्स, इसमें हर चीज़ मिक्स हो चुकी है। प्याज और जो लहसुन इसमें ऐड किया था वो इसमें देखिए मिक्स हो चुका है। 80 परसेंट इस टाइम कीमा हमारा टेंडर हो चुका है। अब इसमें सुर्ख मिर्च और हल्दी ऐड करें। मिक्स करें इसे। सब्ज़ मिर्ची ऐड करें। फ्लेम मीडियम करके इसे भूनें। जस्ट एक मिनट के लिए आपने इसे भूनना है। अब टमाटर ऐड करें। फ्लेम दोबारा से लो करके आप टमाटर टेंडर होने तक इसे पकाएँ। टमाटर टेंडर हो चुके हैं। अब इस स्टेज पे टमाटर के छिलके आप उतार लें। इजीली छिलके उतर जाएँगे। अब फ्लेम हाई करके सारे टमाटर अच्छी तरह मिक्स करें। कीमा कम्प्लीटली टेंडर हो चुके हैं। जैसे ही टमाटर मिक्स हो जाएँ, अब इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड करें।
आधा कप मक्खन ऐड करें। अब हाई फ्लेम पे आपने इसे भूनना है। जब तक घी सेपरेट ना हो जाए, आपने इसको अच्छी तरह से भूनते रहना है। अगर आप चाहें तो मक्खन की जगह पे ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, दैट्स अप टू यू. जैसे ही घी सेपरेट हो जाएगा, आपने इसमें दही ऐड कर देनी है। फ्लेम स्टिल आपने हाई ही रखना है। अब इसमें दही ऐड कर दें और हाई फ्लेम पे इसको भूनें। जैसे ही घी सेपरेट हो जाए, अब अब इसमें एक प्याली मटर ऐड कर दें। थोड़ा सा पानी ऐड करें, मिक्स करें। फ्लेम आप लो कर दें। अब इसे कवर करके मटर टेंडर होने तक आप इसे पकाएं। अब इसमें गरम मसाला ऐड करें, काली मिर्चें ऐड करें और सबसे इम्पोर्टेंट क्रश किया हुआ ज़ीरा और खुश्क धनिया। ये मैंने आपको स्टार्ट में ही बताया था कि ज़ीरा और खुश्क धनिया पहले आपने इसको भूनना है तवे पे, उसके बाद आपने इसको क्रश करके इसमें ऐड करना है। अब ये सब कुछ ऐड कर दें, मिक्स करें।
धनिया ऐड करें। अब आपने जस्ट एक मिनट के लिए इसको दम पे रखना है, फिर मैं इसे डिश आउट कर लूँगी। कीमा मटर रेडी है, आप इसको ट्राई करें, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। स्टे ट्यून्ड एंड अल्लाह हाफिज़।